UPTET 2021 के विवादित प्रश्नों को लेकर के सोशल मीडिया साइट्स पर बहुत भ्रामक खबरें चल रही हैं, जैसे कि छः से सात अंक सभी अभ्यर्थियों को कॉमन अंक दिया जाएगा। कुछ अभ्यर्थियों के द्वारा साक्ष्य प्रस्तुत किए जा रहे हैं, जिस पर दावा ये किया जा रहा है कि इस पर भी कॉमन अंक मिलेगा। क्या वाकई में छः से सात अंक कॉमन मिलेंगे? एक्चुअली कितने प्रश्न विवादित हैं और कितनों के सापेक्ष कॉमन अंक मिलेगा, इसके रिगार्डिंग डिटेल में विश्लेषण करने जा रहे हैं, अंत तक जुड़े रहिएगा। ये विश्लेषण प्राइमरी और UPER PRIMARY दोनों पेपर के लिए होगा, तो अगर आप दोनों पेपर में सम्मिलित हुए हैं तो अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहला विवादित प्रश्न सीडीपी का है, जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। अधिगम हेतु निम्न में क्या सर्वाधिक आवश्यक है? पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार परिपक्वता को माना है, लेकिन एनसीईआरटी में ये प्रूफ है कि अभिप्रेरणा अधिगम के लिए सर्वाधिक आवश्यक होता है, तो पीएनपी इसका उत्तर बदल करके अभिप्रेरणा कर सकती है रिवाइज्ड आंसर की में। तो जो भी अभ्यर्थी अभिप्रेरणा लगाए हैं उनको एक अंक मिलेगा। दूसरा विवादित प्रश्न भी सीडीपी का है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, शैशव काल का समय है। पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार को माना है, जन्म से छह वर्ष, जबकि एनसीईआरटी में इस बात के प्रूफ है कि जन्म से दो वर्ष को शैशव काल माना जाता है। तो देखिए, कई राइटर्स के द्वारा, जो कई मनोवैज्ञानिक थे, उनके द्वारा अलग-अलग अपने सिद्धांत दिए गए थे, जिसके हिसाब से अलग-अलग शैशव काल का समय बताया गया था। यहाँ पर पीएनपी इस प्रश्न के दो विकल्पों को सही मान सकती है। जन्म से छः वर्ष भी माना जाता है और जन्म से दो वर्ष भी माना, माना जाता है, लेकिन अगर एनसीईआरटी की माने तो वो जन्म से दो वर्ष मान रही है। इस हिसाब से पीएनपी इसके दो विकल्पों को सही मान सकती है, पहला और चौथा। तीसरा विवादित प्रश्न भी सीडीपी से है, जिसके सापेक्ष अभ्यर्थियों के द्वारा आपत्ति दर्ज कराई गई है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का उपयोग निम्न में से किसके शिक्षण हेतु किया जाता है? पीएनपी ने इसका उत्तर सृजनात्मकता माना है। स्क्रीन पर आप एनसीईआरटी का एक प्रूफ देख पा रहे होंगे। यहाँ पर हेडिंग दिया गया है, बच्चों में सृजनात्मकता को विकसित एवं प्रोत्साहित करने संबंधी विधियां और तकनीकें। यहाँ पर मानसिक उद्वेलन ब्रेन स्टॉर्मिंग के बारे में बताते हुए ये लिखा गया है कि इस विधि में विद्यार्थियों को समस्या समाधान की स्थिति प्रदान की जाती है। विकल्प में समस्या समाधान भी ऑप्शन था, जिस पर अभ्यर्थियों को सबसे ज़्यादा डाउट है। देखिए, ये प्रश्न जिस हेडिंग के अंतर्गत लिखा गया है वो सृजनात्मकता का टॉपिक है और वर्ष 2017 में भी ये मामला माननीय कोर्ट गया था। मैं आपको कोर्ट ऑर्डर दिखा रहा हूँ। माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ की डबल बेंच के द्वारा 2017 मामले में दिनांक 20 नवंबर 2019 को अंतरिम रूप से फैसला जारी किया गया था। ये याचिका माननीय कोर्ट में श्री रिजवान अंसारी जी के द्वारा दायर किया गया था। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इस कोर्ट ऑर्डर के पेज नंबर 20 पर जब आप जाएंगे तो वही प्रश्न रिपीट किया गया है, मतलब कि जो 2017 में पूछा गया था मानसिक उद्वेलन वाला। यहाँ पर आप देख सकते हैं, brainstorming model of teaching is used to improve which of the following. वर्ष 2017 में भी इसका उत्तर पीएनपी ने क्रिएटिविटी यानी कि सृजनात्मकता को माना था और वर्ष 2021 में भी सृजनात्मकता को ही उत्तर माना है। और माननीय कोर्ट ने जो आयोग गठित की थी उस आयोग ने इस प्रश्न को सही माना था, इसमें कोई भी गलती नहीं मानी थी। तो जो भी अभ्यर्थी वर्ष 2021 में समस्या समाधान को आधार बनाते हुए एनसीईआरटी के उस प्रूफ को आपत्ति दर्ज करा रहे हैं उनको कोई भी अंक नहीं दिया जाएगा, क्योंकि अगर ये मामला फिर कोर्ट जाता है तो माननीय कोर्ट में पीएनपी के द्वारा ये कोर्ट ऑर्डर लगाया जाएगा कि वर्ष 2017 में माननीय कोर्ट ने जिस कमेटी का गठन किया था उस कमेटी ने इस प्रश्न को सही माना था और इसका उत्तर सृजनात्मकता को ही माना था। तो इस प्रश्न के सापेक्ष कोई भी उत्तर चेंज नहीं होगा। पीएनपी ने जो उत्तर दिया सृजनात्मकता, वही सही उत्तर है। सीडीपी का चौथा विवादित प्रश्न और जिस पर प्रबल चांसेस है अभ्यर्थियों को कॉमन अंक मिलने के, वो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। निम्नलिखित में ग्रंथियों के आधार पर व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकारों की चर्चा किसने की है? पीएनपी ने इसका उत्तर कैनन को माना है, जबकि वर्ष 2017 में जब ये मामला कोर्ट गया था तो उस कोर्ट ऑर्डर में इस प्रश्न को ग्रेस अंक देने की बात की गई थी, यानी सभी अभ्यर्थियों को इसको नंबर देने की बात की गई थी और क्रेशमर को भी इसका उत्तर सही माना गया था। कोर्ट ऑर्डर में ये प्रश्न मेंशन किया गया था, who describe different type of personality based on glands, जिसमें क्रेशमर भी ऑप्शन था और कैनन भी ऑप्शन था। तो इस प्रश्न के सापेक्ष माननीय कोर्ट ने सभी अभ्यर्थियों को ग्रेस अंक यानी कॉमन अंक देने की बात कही थी। तो इस बार भी हो सकता है कि पीएनपी या तो दोनों विकल्प को सही मान ले, क्रेशमर और कैनन को, या तो सभी अभ्यर्थियों को कॉमन अंक दे दे। विगत वर्षों में कुछ ऐसे प्रश्न भी देखे गए हैं पीएनपी के द्वारा, जब दो विकल्प सही होते हैं तो उनके द्वारा दो विकल्पों को ही सही मानते हुए जो उन दोनों में से कोई भी एक विकल्प लगाया होता है उसको पीएनपी नंबर देती है। कॉमन अंक देने के फेवर में पीएनपी कम दिखती है। हालांकि इस प्रश्न में क्रैशमर और कैनन जिन्होंने लगाया है उसको नंबर मिलने के प्रबल चांसेस है, दोनों अभ्यर्थियों को नंबर मिलेगा। अगला विवादित प्रश्न सीडीपी से ही था, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। एमपीपीआई परीक्षण का उपयोग निम्न में किसके मापन में किया जाता है? ये प्रश्न थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, एमएमपीआई होता है। तो अभ्यर्थी ये इसको चैलेंज कर रहे हैं और दावा कर रहे हैं कि इस पर कॉमन अंक मिलना चाहिए। देखिए UPTET 2019 का पेपर आप देखेंगे तो उसमें भी काफ़ी मिसप्रिंट थी, जिसकी वजह से अभ्यर्थियों ने उसको चैलेंज भी किया था और कोर्ट में भी मामला गया था, लेकिन कोई आदेश कोर्ट की तरफ से अभी तक नहीं हो पाया और पीएनपी ने उन प्रश्नों को गलत नहीं माना था। यहाँ पर अगर सभी विकल्प गलत होते तो फिर कॉमन अंक के चांसेस बढ़ते। यहाँ पर विकल्प सही थे, केवल मिसप्रिंट की वजह से इस प्रश्न को पीएनपी गलत नहीं मानेगी। इसके सापेक्ष कोई भी कॉमन अंक पीएनपी नहीं देगी। हिंदी में एक विवादित प्रश्न है जिस पर अभ्यर्थियों के द्वारा आपत्ति दर्ज कराई गई है। वो प्रश्न है, हिंदी भाषा की बोलियां हैं। पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार अट्ठारह को माना है। ये प्रश्न वर्ष 2017 में भी कोर्ट में गया था। कोर्ट ऑर्डर आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं। इसमें भी पीएनपी ने 18 उत्तर को सही माना था और माननीय कोर्ट के द्वारा जो कमेटी बनाई गई थी उसने भी इस प्रश्न को सही माना था। तो इस प्रश्न के सापेक्ष किसी भी अभ्यर्थियों को कॉमन अंक या फिर विवादित प्रश्न पीएनपी इसको नहीं मानेगी और कॉमन अंक नहीं मिलेगा। इंग्लिश पार्ट में एक पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन था, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, what is the meaning of captivated. PNP ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार माना है, अरेस्टेड को, जो कि काफ़ी हद तक सही है। अभ्यर्थियों ने इस प्रश्न को लेकर के ऑप्शन नंबर टू पर आपत्ति दर्ज कराई है कि एस्टोनिश्ड भी हो सकता है, लेकिन देखिए पीएनपी ने जो अरेस्टेड उत्तर दिया है वो पैराग्राफ के थीम के आधार पर दिया है। जो जादूगर था वो अपने जादू से लोगों को एक तरीके से कैद कर लिया था, उसी के सेंस में इसका उत्तर अरेस्टेड दिया गया है। मतलब मंत्रमुग्ध मंत्रमुग्ध करके सभी लोगों को अपने अंदर कैद कर लिया था, मतलब अपने विचारों पर कैद कर लिया था। इसी हिसाब से उन्होंने इसका उत्तर अरेस्टेड दिया है और यही उत्तर होने के प्रबल चांसेस हैं। इस प्रश्न को लेकर भी अभ्यर्थियों के द्वारा आपत्ति दर्ज कराई गई है, लेकिन पीएनपी ने इसका उत्तर जो ऑप्शन नंबर टू माना है हैपनिंग सडनली, वो बिल्कुल सही है। इस पर कोई भी आपत्ति संभव नहीं है और किसी भी अभ्यर्थियों को इसका अंक नहीं दिया जाएगा। इंग्लिश में जो सबसे विवादित प्रश्न है आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, who are the earliest known inhabitants of Antarctica, यानी कि अंटार्कटिका पर जो सबसे पहले निवासी थे वो किसे माना जाता है, ऐसा प्रश्न पूछा जा रहा है। इसमें पीएनपी ने इसका उत्तर डायनासोर को दिया है। देखिए वर्ष 2017 में ये हूबहू प्रश्न रिपीट हुआ था, लेकिन वर्ष 2017 में ये पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन था, पैराग्राफ दिया गया था, उस पर आधारित एक प्रश्न पूछा गया था। इस बार उस पैराग्राफ को नहीं मेंशन किया गया। अभ्यर्थी ये दावा कर रहे हैं और इस प्रश्न पर आपत्ति इस वजह से दर्ज करा रहे हैं कि चूंकि पैराग्राफ नहीं दिया गया इस वजह से कैसे उत्तर दिया जा सकता है। देखिए पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन के लिए आपको इंस्ट्रक्शंस पहले लिखा जाता है कि आपको पैराग्राफ को पढ़ करके उत्तर देना है। यहाँ पर ऐसा कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं दिया गया था इस प्रश्न के सापेक्ष, तो आप कोर्ट में भी प्रूफ नहीं कर पाएंगे कि ये पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन था। वर्ष 2017 वाला जो मामला था वो भले ही था, वो पैराग्राफ था क्योंकि उसमें इंस्ट्रक्शंस थे, लेकिन यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस नहीं थे। तो पीएनपी ये कह देगी कि हम तो जनरल क्वेश्चन पूछे थे और आप इसको आउट ऑफ सिलेबस सिद्ध कर पाएंगे या नहीं, ये बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि वर्ष 2017 का मैं एक उदाहरण आपको प्रस्तुत करना चाह रहा हूँ। UPTET 2017 का मामला जब कोर्ट में गया था तो उसमें कुछ प्रश्न आउट ऑफ सिलेबस अभ्यर्थियों के द्वारा चैलेंज किए गए थे, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। उसके बाद से माननीय कोर्ट ने एक कमेटी बनाई, कमेटी को ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि आप इन प्रश्नों की जांच करिए कि क्या ये प्रश्न वाकई में आउट ऑफ सिलेबस थे। पहला प्रश्न अभ्यर्थियों के द्वारा ये चैलेंज किया गया था, the constituent assembly adopted our nation anthem on. तो यहाँ पर यह प्रश्न पूछा गया था जिस पर अभ्यर्थियों ने इसको आउट ऑफ सिलेबस बताया था, जबकि जो कमेटी बनाई गई थी उनके द्वारा इस प्रश्न को यहाँ पर देख सकते हैं, पर्यावरण उपविषयक विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की व्याप्ति और संबंध के अंतर्गत माना था और इसका साक्ष्य भी दिया था कि ये इस प्राथमिक विद्यालय के इस पुस्तक में दिया गया है ये प्रश्न। इसी प्रकार से आप और अन्य भी प्रश्नों को देख सकते हैं, the number of permanent members of the UN secretary council, ये भी प्रश्न को आउट ऑफ सिलेबस अभ्यर्थी बना बता करके कोर्ट गए थे, जिसका भी साक्ष्य यहाँ पर दिया गया था और कौन से बुक में इसके बारे में जानकारी दी गई है ये बताया गया था। तो देखिए वो जो डायनासोर वाला प्रश्न है अंटार्कटिका पर कि कौन से पहले निवासी थे, वो कहीं ना कहीं प्राइमरी लेवल के पुस्तक में होगा ही होगा, और अगर आप उसको आउट ऑफ सिलेबस बताएंगे तो ये फिर कमेटी इस प्रकार के कहीं ना कहीं से साक्ष्य ला देगी कि ये इस पुस्तक में मेंशन किया गया है कि पहले निवासी डायनासोर थे। तो इस प्रकार से उसको आउट ऑफ सिलेबस नहीं मानेगी पीएनपी। और बहुत से अभ्यर्थियों का ये भी दावा था कि पैराग्राफ नहीं दिया गया था, तो इस बार मेंशन भी कहाँ किया गया था कि पैराग्राफ पढ़ करके आपको उत्तर देना है। ये एक तरीके से जनरल प्रश्न थे जिस प्रकार से अन्य सेक्शंस में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये बहुत ही मुश्किल होगा कि इसको आउट ऑफ सिलेबस कंसीडर करा पाना और इसके सापेक्ष पीएनपी कोई भी कॉमन अंक नहीं देगी। अगला विवादित प्रश्न ईवीएस से था, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे डब्ल्यूडब्ल्यूएफ से आशय है। पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चार को माना है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। प्रश्न के साक्ष्य के रूप में अभ्यर्थियों ने एनसीईआरटी के कुछ प्रूफ को लगाए हैं, जिसमें world wild life fund for nature उत्तर दिया गया है। ये प्रश्न भी माननीय कोर्ट गया था पिछले वर्ष भी इसी मामले को लेकर। वर्ष 2017 के पेपर में सीरीज सी में 126 नंबर प्रश्न पर यह पूछा गया था डब्ल्यू डब्ल्यू एफ स्टैंड फॉर, और पीएनपी ने उस समय भी इसका उत्तर ऑप्शन नंबर तीन माना था, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। और माननीय कोर्ट ने इसको सही पाया था क्योंकि जो कमेटी बनाई गई थी उसने इस प्रश्न को सही पाया था और इसका उत्तर चेंज नहीं हुआ था, किसी भी अभ्यर्थी को कॉमन अंक नहीं दिया गया था। तो इस प्रश्न को लेकर के जो भी अभ्यर्थी आपत्ति दर्ज कराए हैं इस बार भी कोई भी उत्तर चेंज नहीं होगा। यही उत्तर पीएनपी के द्वारा पिछले वर्ष भी सही माना गया था और इस वर्ष भी सही माना गया और कोर्ट भी और कमेटी ने भी इस प्रश्न को सही माना था। अगला विवादित प्रश्न भी ईवीएस से है, घास भूमि क्षेत्र के परितंत्र के खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर का उपभोक्ता होता है। पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर एक मांसाहारी को माना है। एनसीईआरटी में इस बात के साक्ष्य हैं कि जीवाणु इसका उत्तर होगा। इस प्रश्न के सापेक्ष दोनों विकल्प को पीएनपी सही मान सकती है, मांसाहारी और जीवाणु दोनों को, या फिर सभी अभ्यर्थियों को कॉमन अंक दे सकती है। UPTET 2017 के मामले में माननीय कोर्ट ने अंतिम रूप से क्या आदेश दिया था, इसको देखना और समझना अब आपके लिए बेहद जरूरी हो गया है, क्योंकि वही सब विवादित प्रश्नों को इस बार भी अभ्यर्थी चैलेंज कर रहे हैं। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, a report of the subject expert was placed before the earlier division bench, wherein vide order date 11/4/2018 this court has examined the report in regard of 16 question referred to the subject expert। यानी 16 विवादित प्रश्नों को विषय विशेषज्ञों के पास रखा गया था माननीय कोर्ट के हस्तक्षेप के माध्यम से। Out of 16 question 3 questions were having wrong answer, यानी 16 प्रश्नों में से सिर्फ 3 प्रश्नों के उत्तर गलत पाए गए हैं। और वो प्रश्न कौन-कौन से हैं, तो 16, 18 और 131 नंबर का क्वेश्चन है। अब आपको मैं दिखा देता हूं कि वो तीन प्रश्न जिसको माननीय कोर्ट ने गलत पाया था वो कौन-कौन से थे। 16 नंबर का प्रश्न ये वाला था जिसमें क्रेस्मर और कैनन दोनों विकल्पों को सही माना गया था। 18 नंबर का प्रश्न ये वाला था जो कि वर्ष 2021 में रिपीट नहीं हुआ है, तो इससे तो कोई मतलब ही नहीं है। घास के मैदान वाला था जिसमें जीवाणु और मांसाहारी दोनों को सही माना गया था। तो इन्हीं तीनों प्रश्नों को आधार बनाते हुए, जिसमें से दो प्रश्न वर्ष 2021 में रिपीट हुए हैं, इन दोनों प्रश्नों पर सभी अभ्यर्थियों को कॉमन अंक मिल सकता है, या तो दोनों विकल्प को सही मानते हुए सिर्फ उन अभ्यर्थियों को पीएनपी नंबर दे सकती है जो कि दोनों विकल्पों में से कोई भी एक विकल्प लगाए होंगे। अभी आप सुन रहे थे प्राइमरी लेवल के पेपर के बारे में, अब आप बात करेंगे UPER PRIMARY लेवल के बारे में। हिंदी में जो सबसे विवादित प्रश्न है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इसमें पीएनपी ने उत्तर ऑप्शन नंबर चार को माना है, लेकिन ऑप्शन नंबर एक इसका सही है। तो ऐसे अभ्यर्थी जो ऑप्शन नंबर एक लगाए होंगे उन्हीं को केवल अंक दिया जाएगा। पीएनपी इसका उत्तर बदल देगी रिवाइज्ड आंसर की में। अगला विवादित प्रश्न हिंदी से था, सुई का तत्सम रूप पूछा गया था। पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर तीन को माना है, लेकिन ऑप्शन नंबर टू के भी साक्ष्य कई किताबों में मिल रहे हैं। तो इस प्रश्न के भी पीएनपी या तो ऑप्शन बदल सकती है या फिर दो विकल्पों को सही मान सकती है। अगला प्रश्न मैथमेटिक्स एंड साइंस वाले अभ्यर्थियों के लिए था। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यदि पी, एफ और ए क्रमशः दाब, बल और क्षेत्रफल को प्रदर्शित करते हैं तो पीएनपी ने इसका उत्तर ऑप्शन नंबर तीन को माना है, P is equal to F by A, यानी दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल। लेकिन इस प्रश्न के ऑप्शन नंबर दो के भी साक्ष्य मिल रहे हैं। देखिए, बल जो होता है वो सदिश राशि होती है और एरिया और प्रेशर जो होता है वो अदिश राशि होती है। सदिश राशियों पर हम लोग ऊपर एरो से डिनोट करते हैं, इस वजह से ऑप्शन नंबर टू के सही होने के प्रबल चांसेस हैं। अगला विवादित प्रश्न भी मैथमेटिक्स एंड साइंस सेक्शन वालों के लिए था। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, एक चौदह सेंटीमीटर कोर वाले एक ठोस घन से अधिकतम आयतन का एक लंब वृत्तीय बेलन काटा जाता है। इस बेलन का संपूर्ण पृष्ठ क्या होगा? इसमें जो चारों ऑप्शन दिए गए हैं वो सब सेंटीमीटर क्यूब में दिए गए हैं और संपूर्ण पृष्ठ यानी जो क्षेत्रफल होता है वो सेंटीमीटर स्क्वायर में होगा। हालांकि जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो बिल्कुल सही है, ऑप्शन सही है, इसका उत्तर 924 सेंटीमीटर स्क्वायर आना चाहिए, लेकिन सभी विकल्प में ये सेंटीमीटर क्यूब दिए हैं। इसी को लेकर के अभ्यर्थी चैलेंज कर रहे हैं। देखिए, मैं फिर से बता रहा हूँ कि ये मिसप्रिंट का मामला है और इस प्रकार के मामले को पीएनपी कभी भी गलत नहीं मानती है। तो इस प्रश्न के सापेक्ष कोई भी कॉमन अंक नहीं दिया जाएगा। UPTET 2019 में भी इस प्रकार के कई प्रश्न मिसप्रिंट की वजह से अभ्यर्थियों के द्वारा चैलेंज किया गया था सबूत के साथ, लेकिन पीएनपी ने उसको गलत नहीं माना, मिसप्रिंट का केस माना था और इसके सापेक्ष कोई भी अंक नहीं दिया था। अब मैं समझता हूं कि प्राइमरी और UPER PRIMARY लेवल के सभी प्रश्नों को मैंने कवर किया है जिस पर विवादित था, और साथ ही किस प्रकार से पीएनपी ट्रीट करती है और कितने कॉमन अंक मिल सकते हैं, किस किस पर संभावना है, सबके बारे में मैंने विस्तारपूर्वक चर्चा कर लिया। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।